नमस्कार दोस्तों, PS टेक DIGITAL CHANNEL में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग टीजीटी भूगोल प्रैक्टिस सेट नंबर एट हल करेंगे, जो कि आपका ज्वालामुखी एवं भूकंप से संबंधित आपके लिए चालीस प्रश्न मैं लाया हूं। फ्रेंड्स, इसमें देखते हैं कि आप लोग इन चालीस प्रश्नों में से कितने सही करते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप लोग चालीस में से पैंतीस तो आप लोगों का सही होगा। फ्रेंड्स, यदि आप लोग अभी तक हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो सके। और telegram Channel से जुड़ने के लिए आपको telegram Channel का वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप वहां हमारे telegram Channel से जुड़ सकते हैं और फ्री में नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो में बिना देरी किए हुए पहले प्रश्न से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का भूगोल का प्रैक्टिस सेट नंबर एट। तो फ्रेंड्स, कम से कम आप लोग एक लाइक तो कर दिया करिए, एक लाइक और वीडियो को अगर अच्छे लगे तो शेयर कर दिए अपने फ्रेंड्स को, जो भी टीजीटी की भर्ती देने वाले हों, इस एग्ज़ाम में बैठने वाले हों, तो कम से कम उन्हें शेयर कर दीजिए ताकि वो भी प्रैक्टिस सेट हल कर सकें। तो फ्रेंड्स, चलिए पहले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। पहला प्रश्न कह रहा है, भूगर्भ से गर्म गैसें, जल वाष्प, लावा, ठोस पिंड आदि निकलते हैं, उसे कहते हैं। क्या कहते हैं? ज्वालामुखी कहते हैं, ज्वालामुखी क्रिया कहते हैं, या ज्वालामुखी पर्वत कहते हैं, या उपयुक्त सभी। तो प्रश्न नंबर एक का राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? देखिए, भूगर्भ से जब गर्म गैस, जलवाष्प, लावा, ठोस इत्यादि आदि गैसें जब निकलती हैं तो उसे क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? तो उसे ज्वालामुखी क्रिया कहते हैं, क्योंकि वह एक क्रिया हो रही है, तो इसलिए ऑप्शन जो बी हमारा है राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर एक का। आइए अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। फ्रेंड्स, मैं काफ़ी चुने हुए प्रश्नों को लाया हूं, तो इसे ज़रूर से देखें, वीडियो को अंत तक देखें, ठीक है। और जिन लोगों को अच्छा नहीं लगे तो वीडियो को पॉज करके स्किप कर सकते हैं। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। भूगर्भ में पिघला हुआ शैल पदार्थ जो भूपटल की ठोस चट्टानों के नीचे मिलता है क्या कहलाता है? लावा, मैग्मा, विस्तृत पदार्थ या इनमें से कोई नहीं। बहुत अच्छा सा प्रश्न है फ्रेंड्स। जो भूगर्भ में भूगर्भ में से पिघला हुआ जो शैल पदार्थ जो भूपटल के ऊपर जो निकलता है ठोस चट्टानों के नीचे से, तो उसे कहा जाता है मैग्मा। क्या कहा जाता है? मैग्मा कहा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए हमारा क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर तीन, भूपटल के जिस छिद्र से अत्यंत तप्त गैस, जल, तरल पदार्थ एवं शैल खंड निस्सृत होते हैं उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? ज्वालामुखी, ज्वार भाटा, ज्वालामुखी पर्वत या उपयुक्त में से कोई नहीं। बहुत अच्छा सा प्रश्न है फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर तीन। तो प्रश्न नंबर तीन का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, ज्वालामुखी। क्या कहते हैं उसे? ज्वालामुखी कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, ज्वालामुखी छिद्र को कहते हैं। ज्वालामुखी छिद्र को क्या कहते हैं? क्रेटर कहते हैं, काल्डेरा कहते हैं, शंकु कहते हैं या नलिका कहते हैं। तो फ्रेंड्स, जो ज्वालामुखी छिद्र होता है उसे हम लोग क्रेटर कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रेटर कहते हैं। देखिए क्रेटर किस तरह का होता है, ये मान लीजिए पृथ्वी हमारी है, ये किसी जगह से मान लीजिए यहाँ से अगर कोई जब ज्वालामुखी उद्गार होता है तो ये एक तरह से नलिका जो होती है यहीं से निकलता है। तो ये जो ये वाला पॉइंट होता है फ्रेंड्स यहाँ पे, तो यहाँ से मतलब जो छिद्र होता है इसे क्रेटर कहा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। जब ये क्रेटर से जब हमारे मैग्मा लावा सब निकलते हैं बाहर तो ये जाकर यहाँ पे सब जम जाते हैं। जब ये जम जाते हैं तो ये पर्वत के रूप में हो जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और कुछ समय बाद जब ज़्यादा ये छिद्र लंबा हो जाता है, और छिद्र का आकार किस तरह से होता है फ्रेंड्स, इस छिद्र का आकार कुछ इस तरह से होता है, ठीक है, इसे कीपा आकार कहते हैं। जब ये छिद्र बड़ा हो जाता है दबाव के कारण इस तरह से कुछ बड़ा हो जाता है, तो इसी क्रेटर को हम लोग कहते हैं काल्डेरा। क्या कहते हैं? काल्डेरा कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये प्रश्न नंबर चार से कुछ जुड़ी अन्य जानकारियाँ थी। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए प्रश्न नंबर चार का राइट आंसर हमारा क्या था? ऑप्शन ए क्रेटर था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है क्रेटर की आकृति होती है, कैसी आकृति होती है? कीपाकार, गोल, लंबवत, शंकु। तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने बताया था कि क्रेटर की आकृति हमारी किस तरह की होती है? कीपा आकार की होती है। कीपा आकार का मतलब जो मान लीजिए कोई बोतल वगैरह हो गया, उसमें एक कीप होती है ना जिससे पानी या तेल वगैरह डालते हैं, तो इस तरह से देखिए भोजपुरी में उसे हम लोग कुप्पी कहते हैं, आपके यहाँ जो भी कहा जाता हो आप लोग उसे समझ लीजिएगा, हमारे यहाँ इसे कुप्पी कहा जाता है। तो ये कीपा आकार की होती है, ये बोतल होता है तो इसमें डाला जाता है, तो इसी की तरह हमारा क्या होता है, क्रेटर होता है, यानी उसी का आकार कीपा आकार होता है, ठीक है, यानी ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है हमारा, प्रश्न नंबर छः कह रहा है क्रेटर का संबंध भूगर्भ से होता है, ठीक है, क्रेटर का संबंध भूगर्भ से होता है, किस प्रकार का है? एक नलिका द्वारा, एक कुंड द्वारा, एक शंकु द्वारा या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स मैंने इसका आंसर आप लोगों को पहले बता दिया था, जो कि मैं प्रश्न नंबर शायद चार में इसका बताया था कि जो क्रेटर होता है पृथ्वी से जब निकलता है तो ये एक नलिका की तरह, मतलब एक नली बन जाती है वहाँ पे, ठीक है। तो ये इसका संबंध किससे होता है? भूगर्भ के एक नलिका द्वारा, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स कुछ लोग कहते हैं कि केवल ऑप्शन को बताएं, तो फ्रेंड्स ऑप्शन से संबंधित कुछ जो जानकारियाँ होती हैं अगर उन्हें आप जान लेंगे तो उससे संबंधित जो जुड़ अगला प्रश्न आपको शायद कोई दूसरा प्रश्न जो आप न जानते हो मिलेगा, कभी प्रैक्टिस सेट नहीं किए हैं तो उसका आंसर आप लोग आसानी से कर सकते हैं। तो जानकारियाँ अगर कुछ एक्स्ट्रा है तो उसे आप लोग ज़रूर से देखें सुनें। आइए अगले प्रश्न पर हम लोग चलते हैं। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न है भूगर्भ में जहां मैग्मा का भंडार होता है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? क्रेटर कहते हैं, काल्डेरा कहते हैं, शंकु कहते हैं या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स मैंने बताया था कि भूगर्भ में जहां मैग्मा का भंडार होता है, जब मैग्मा निकलता है, यानी जब ये कीपाकार हमारी ये फ्रेंड्स ये कीपाकार जब हमारे होती है ये क्रेटर, तो यहाँ पे क्या होता है, ये जब बड़ा हो जाता है, यही हमारा कीप हमारा जब बड़ा हो जाता है तो यहाँ पे थोड़ा सा जब भंडार हो जाता है, जमने लगता है, तो इसको हम लोग काल्डेरा कहते हैं। क्या कहते हैं? काल्डेरा कहते हैं। तो यानी बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न कह रहा है आपको इसमें से सही जोड़े चुनने हैं, ठीक है। तो एक बार मैं, हाँ ठीक है, देख लेते हैं सही जोड़ा इसमें से क्या होगा। थोड़ा सा मैं इसको और जूम हटा देता हूँ। आप देखिए सही जोड़े बताइए, आपको सही जोड़े बताना है। कॉटन 1978, रिटरमैन 1972, वुल्डार्ड उन्नीस सौ बासठ, ब्लूम उन्नीस, उन्नीस सौ चौवालीस। तो फ्रेंड्स आपको इसमें सही जोड़ा बताना है कि सही जोड़ा कौन सा है। तो फ्रेंड्स सही जोड़ा हमारा कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, हमारा ऑप्शन देखते हैं। देखिए हमारा ए का होना चाहिए फोर, ए का फोर हो जाएगा और बी का हमारा होगा थ्री, बी का थ्री होगा, बी का थ्री हो जाएगा और सी का हमारा होगा टू, टू हो जाएगा और डी का वन हो जाएगा। तो इस हिसाब से हमारा कौन सा ऑप्शन इसमें से दिख रहा है, देखिए ए का फोर ठीक है, इसमें सही है, यानी ए का फोर देखिए केवल एक ही में है, तो हमारे आ, मतलब आंसर हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर आठ का। अगले प्रश्न चलते हैं हम लोग। देखिए अगला प्रश्न कह रहा है, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर नाइन, ज्वालामुखी के दरारी उद्भेदन में सबसे अधिक प्रतिशत होता है। जब ज्वालामुखी का उद्भेदन होता है तो उसमें सबसे अधिक क्या होता है, एसिड लावा, ठीक है, बेसिड लावा, गैस का या पिंड, ठोस पिंड का। तो फ्रेंड जब ज्वालामुखी दरार में उद्भेदन होता है तो उसमें सबसे ज़्यादा अधिक प्रतिशत हमारा बेसिक लावा का होता है। किसका, बेसिक लावा का होता है, यानी बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दस कह रहा है ज्वालामुखी उद्गार के समय निकलने वाली गैसों में जल वाष्प की मात्रा होती है। तो फ्रेंड जब ज्वालामुखी उद्गार होता है तो उसमें जो जल वाष्प की मात्रा होती है वह सत्तर से अस्सी प्रतिशत होती है, यानी बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर दस का। अगला प्रश्न देख लीजिए, अगला प्रश्न कह रहा है ज्वालामुखी उद्भेदन के समय इनमें से कौन सी गैस नहीं निकलती है। फ्रेंड्स जब ज्वालामुखी उद्भेदन होता है तो उस समय कई गैसें निकलती हैं, उसमें से कौन सी गैस नहीं निकलती है, इन चारों ऑप्शनों में देख लीजिए। कार्बन डाइऑक्साइड तो ये निकलती है, अमोनिया ये भी निकलती है, ऑक्सीजन, फ्रेंड्स ऑक्सीजन नहीं निकलती है, हाइड्रोजन निकलती है, तो यानी सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हमारा, ठीक है, ऑक्सीजन। फ्रेंड्स मैं लास्ट में आप लोगों से भूगोल से संबंधित एक प्रश्न पूछूंगा जिसका आंसर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और ये बहुत काफ़ी काफ़ी कठिन नहीं होगा, बस थोड़ा सा घुमावदार हो सकता है, लेकिन मैं पूछूंगा तो इसका आंसर आप लोग वीडियो अगर आप लोग देखिएगा तो ज़रूर कमेंट करिएगा इसका आंसर, ठीक है। आइए अगले प्रश्न पर हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर बारह क्या कह रहा है, आप ज्वालामुखी उद्गार से निकले पदार्थ में किसे शामिल करेंगे, ठीक है। आ, मतलब ज्वालामुखी उद्गार होता है तो उसमें से चार पदार्थ आपके सामने हैं, आप उसमें किसे शामिल करेंगे, ठोस पदार्थ को, तरल पदार्थ को, गैसमय पदार्थ को या जलवाष्प को। तो फ्रेंड्स जब ज्वालामुखी उद्गार होता है तो सबसे ज़्यादा हमारा क्या होता है, उसमें जलवाष्प होता है, तो हमारा डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा जलवाष्प। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमारा है, लेपिली होते हैं, लेपिली होते हैं, क्या होते हैं? सूक्ष्म कण, सुपारी के आकार के दाने, मटर के आकार के दाने, उपयुक्त सभी। तो बहुत अच्छा सा प्रश्न है फ्रेंड्स, लेपली जो होता है ये ज्वालामुखी से संबंधित है शब्दावली है। तो लेपली जो हमारा होता है वह एक सुपारी के आकार के दाने, ठीक है, होते हैं, यानी बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर तेरह का। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है प्रश्न नंबर चौदह, ज्वालामुखी उद्गार से निकले ठोस पदार्थ में से में चने के आकार के कण कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? टफ, ज्वालामुखी बम, स्कोरिया या ब्रेसिया। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं, ज्वालामुखी उद्गार के समय जो ठोस पदार्थ चने के आकार में निकलते हैं उसे स्कोरिया कहा जाता है। देखिए स्कोरिया संबंधित एक और प्रश्न आएगा जिसका आंसर आप लोगों का, ठीक है, इसी से संबंधित होगा, तो आप लोग उसे गेस करके जरूर बता सकते हैं। तो प्रश्न नंबर चौदह का राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा, स्कोरिया। फ्रेंड्स अब देखिए आप लोग आंसर अगर आप लोगों को लगे कि कोई दूसरा है तो उसे ज़रूर बताइएगा कि इस प्रश्न का सर ये नहीं, ये प्रश्न आंसर होगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप लोग उसे जानते हैं कहते कि नहीं गलत बताएं, लेकिन उसका आंसर आप लोग कमेंट ना करें। हो सकता है मुझसे भी गलती हो सकती है, जानकारियाँ देखिए कोई ये नहीं कह सकता कि मुझे सभी जानकारी है, ठीक है, लेकिन अपनी तरफ से कोशिश किया जाता है कि अच्छे अच्छे तरीके से आप लोगों को जानकारी दी जाए। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए क्या है, प्रश्न नंबर पंद्रह। प्रश्न नंबर पंद्रह कह रहा है ब्रेशिया कहते हैं किसे कहते हैं? राख के संगठन से बने टुकड़ों को, स्कोरिया के संगठन से बने टुकड़ों को, ज्वालामुखी धूल के बने टुकड़ों को, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जैसा कि मैंने बताया था कि देखिए स्कोरिया संबंधित आएगा प्रश्न, तो देखिए आई भी गया, ब्रेशिया कहते हैं, तो आप लोग गेस भी कर चुके होंगे कि बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्कोरिया के संगठन से बने टुकड़ों को क्या कहते हैं हम लोग? ब्रेशिया कहते हैं, ठीक। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सोलह कह रहा है ब्रेशिया के साथ गैस के बुलबुलों से निर्मित छिद्रमय पत्थर के टुकड़ों को कहते हैं। ब्रेशिया के साथ गैस के जो बुलबुले निर्मित जो छिद्र में पत्थर होते हैं यानी टुकड़े, उनको क्या कहा जाता है? स्कोरिया कहा जाता है, झमक कहा जाता है, टफ या लेपली। तो फ्रेंड्स उसे कहा जाता है झमक कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? झमक कहा जाता है, यानी बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर सोलह का। अगला प्रश्न देखिए, देखिए फ्रेंड्स मैं प्रश्नों को जल्दी जल्दी पढ़ रहा हूँ क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है तो बोरिंग सा लगने लगता है, तो कोई बात नहीं। देखते हैं अगला प्रश्न, ज्वालामुखी उद्गार के समय मैग्मा के धरातल के नीचे ठंडे होकर जमने से कुछ विशेष आकृतियां बनती हैं जो नीचे दी गई हैं, इनमें से कौन सी आकृति नहीं बनती है? ठीक है, बैथोलिथ, फैकोलिथ, डाइक या ऑब्सिडियन। तो फ्रेंड्स ज्वालामुखी के उद्गार के समय जब मैग्मा बाहर निकलता है और धरती पर वो जब निकल ठंडा होकर जमने लगता है तो कुछ आकृतियां बनती है, ठीक है, जिनमें से देखते हैं कि कौन सी आकृति इन चार ऑप्शन में से नहीं है। देखिए बैथोलिथ भी बनता है, फैकोलिथ भी बनता है, डाइक भी बनता है, ऑब्सिडियन नहीं बनता, यानी डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न बहुत अच्छा सा प्रश्न, विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी व उनके उद्भेदन से जोड़े प्रस्तुत गलत जोड़े बताइए। देखिए आपको बताना है कि विश्व में ज्वालामुखी दिया, उनके उद्भेदन से प्रस्तुत गलत जोड़ा इसमें से आपको छांटना है, कौन सा गलत होगा। केंद्रीय उद्भेदन सिसली का एटना, शांत उद्भेदन स्ट्राम्बोली, दरारी उद्भेदन कोलंबिया का पठार या विस्फोटक उद्भेदन समोआ। तो फ्रेंड्स जो हमारा प्रश्न नंबर 18 है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी विस्फोटक उद्भेदन समोआ। ठीक है, ये देखिए ये क्या होता है हमारा, जो ये केंद्रीय उद्गार पर आधारित होता है। ठीक है, क्या होता है ये केंद्रीय उद्गार पर आधारित होता है। ठीक है, यानी डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हमारा प्रश्न नंबर 18 का। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है प्रश्न नंबर 19, विश्व के 75% ज्वालामुखी पाए जाते हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। विश्व के सब सबसे ज़्यादा यानी 75% ज्वालामुखी कहाँ पाए जाते हैं? परिप्रशांत महासागरीय पेटी में, अटलांटिक महासागरीय पेटी में, भूमध्य सागरीय पेटी में या हिंद महासागरीय पेटी में। तो फ्रेंड्स विश्व के जो 75% ज्वालामुखी पाए जाते हैं वे हमारे परिप्रशांत महासागरीय पेटी में पाए जाते हैं, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आपका परी नहीं रहेगा केवल प्रशांत महासागर है तब भी आप लोग पर प्रशांत महासागर पर टिक करेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है हुआयन तुल्य ज्वालामुखी है। हुआयन तुल्य ज्वालामुखी क्या है? मतलब हुआयन तुल्य एक ज्वालामुखी है, वो किस प्रकार की ज्वालामुखी है? सक्रिय ज्वालामुखी, जागृत ज्वालामुखी, प्रसुप्त ज्वालामुखी या शांत ज्वालामुखी। प्रश्न नंबर 20। तो फ्रेंड्स जो हुआयन ज्वालामुखी होती है वो हमारी शांत ज्वालामुखी होती है। ठीक है, शांत ज्वालामुखी होती है, यानी डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न चलिए हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी स्थित है। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? लिपारी द्वीप में, लक्षद्वीप में, हवाई द्वीप में, मार्टिनिक द्वीप में। तो फ्रेंड्स स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी हमारी कहाँ पे है? ये हमारी लिपारी द्वीप में है। कहाँ पे? लिपारी द्वीप में। यह हमारे कहाँ पे जो भूमध्य भूमध्य सागर है वहाँ पे लिपारी द्वीप है, जहाँ पे ये हमारी स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी स्थित है, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर 21 का। प्रश्न नंबर 22 देखिए क्या कह रहा है, विसुवियस ज्वालामुखी स्थित है। बहुत अच्छा, विसुवियस ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? फ्रांस में, स्पेन में, इटली में, पश्चिम द्वीप समूह में। तो फ्रेंड्स ये जो ज्वालामुखी है ये हमारी इटली में स्थित है। कहाँ पे? इटली में स्थित है। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, पिलियन ज्वालामुखी स्थित है। कहाँ पे स्थित है? मार्टिनिक द्वीप द्वीप में, सिसली में, लिपारी द्वीप में या हवाई द्वीप में। प्रश्न नंबर तेईस। तो प्रश्न नंबर तेईस का राइट आंसर हो जाएगा मार्टिनिक द्वीप में। ठीक है, जो पिलियन ज्वालामुखी ये मार्टिनिक द्वीप में स्थित है, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न चलिए देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है प्रश्न नंबर 24, भारतवर्ष में दक्कन का पठार किस प्रकार के ज्वालामुखी से निर्मित? बहुत अच्छा प्रश्न, हमारे देश से जुड़ा हुआ, ये आपको पता होना चाहिए। दरारी उद्गार से, केंद्रीय उद्गार से, वल्केनियन तुल्य या विसुवियस तुल्य। तो फ्रेंड्स जो भारत में दक्कन का पठार है वह दरारी, ठीक है, दरारी दरारी ज्वालामुखी से निर्मित है, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हमारा प्रश्न नंबर 24 का। अगला प्रश्न हमारा है, इटली का एटना ज्वालामुखी है। इटली का एटना ज्वालामुखी किस प्रकार का है? सक्रिय है, प्रसुप्त है, शांत है या केंद्रीय उद्भेदन है? बहुत अच्छा सा प्रश्न है फ्रेंड। जो इटली में ये ज्वालामुखी है एटना, ये हमारा सक्रिय ज्वालामुखी है। कैसा है? सक्रिय ज्वालामुखी, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न चलिए देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, इटली का विसुवियस ज्वालामुखी है, ठीक है, किस प्रकार का? सक्रिय, शांत, जागृत या प्रसुप्त। प्रश्न नंबर 26, तो प्रश्न नंबर 26 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन प्रसुप्त। प्रसुप्त, ठीक है। इटली का जो विसुवियस ज्वालामुखी वह प्रसुप्त है। प्रसुप्त का मतलब कि वह सुप्तावस्था में, सुसुप्तावस्था में यानी सोया हुआ है, कभी भी जाग सकता है, उसकी कोई गारंटी नहीं है, आज जाग जाए, कल जाग जाए, एक साल में, दो साल में, दस साल में, कभी भी जा सकता है, लेकिन वह जाग जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये इटली का जो विसुवियस ज्वालामुखी वह प्रसुप्त ज्वालामुखी, यानी डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, मैं बता दूं कि जो तीन तरह के ज्वालामुखी होते हैं, एक होता है सक्रिय, एक होता है हमारा प्रसुप्त, एक होता है मृत। तो सक्रिय जो होता है जिसमें हमेशा उद्गार होता है, मैग्मा लावा जो है बाहर निकलते रहते हैं, और जो हमारा प्रसुप्त होता है वह सोया हुआ है, यानी कि वह प्रसुप्त अवस्था में कभी भी उसमें से उद्गार हो सकता है, आज कल परसों नरसों, एक साल दो साल दस साल में। और जो मृत हैं तो मृत वे ज्वालामुखी हैं जो कभी सक्रिय थे लेकिन आज वह सक्रिय नहीं है। और जो मृत ज्वालामुखी है उनमें क्या है कि उनका जो क्रेटर है, काल्डेरा है, उसमें क्या पानी भर गया, जिसके कारण क्या वो ठंडा हो गया, उसमें से अब कभी भी ज्वाला निकलने की या मैग्मा निकलने की संभावना नहीं है, ठीक है। तो तीन तरह के ये हमारे ज्वालामुखी होते हैं, आप लोग समझ गए होंगे कि, कि सक्रिय और प्रसुप्त और मृत ज्वालामुखी। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है ईरान का कोहे सुल्तान जो जो ज्वालामुखी है वह किस प्रकार का है? सक्रिय है, जागृत है, प्रसुप्त है या शांत है? ईरान का जो कोहे सुल्तान ज्वालामुखी है वह हमारा शांत ज्वालामुखी है, ठीक है, शांत ज्वालामुखी है, यानी शांत भी वही हो गया कि अब उसमें से निकल नहीं रहा है, इस समय वह प्रसुप्त है, सोया हुआ है, शांत है, ठीक है। डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है। अगला प्रश्न हमारा है जो ज्वालामुखी अधिक समय तक शांत रहने के पश्चात फिर पुनः सक्रिय हो जाते हैं, उन्हें कहते हैं। देखिए उसी प्रश्न को थोड़ा सा घुमा दिया, प्रश्न इसी तरह से घुमाए जाते हैं फ्रेंड्स, हमें आता हुआ भी प्रश्न हम नहीं कर पाते हैं जब तक कि हम उसका प्रैक्टिस न किया रहें। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, सक्रिय ज्वालामुखी, जागृत ज्वालामुखी, शांत ज्वालामुखी या प्रसुप्त ज्वालामुखी। तो फ्रेंड्स इसका जैसे मैंने बताया था कि जो शांत ज्वालामुखी होते हैं वो प्रसुप्त होते हैं, यानी कि हमारा डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, प्रसुप्त ज्वालामुखी। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर उनतीस कह रहा है अग्निवृत्त रिंग ऑफ फायर निम्नलिखित में से किसे कहते हैं। देखिए अग्निवृत्त हिंदी में है, लोग थोड़ा सा इसको नहीं जानते, लेकिन रिंग ऑफ फायर ये नाम कुछ चर्चित है, ठीक है, लेकिन इसी को हिंदी में अग्निवृत्त कहा जाता है। ये किससे संबंधित है? परिप्रशांत महासागरीय पेटी को, ठीक है, कहते हैं, या मध्य महाद्वीप को कहते हैं, या हिंद महासागरीय पेटी को कहते हैं, या अटलांटिक महासागरीय पेटी को कहते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत अच्छा प्रश्न है। आ, ये जो अग्निवृत्त यानी रिंग ऑफ फायर होता है इसे किसे कहा जाता है? तो ये जो होता है जहाँ पे मैंने बताया कि आ, बहुत सारे ज्वालामुखी हैं, वहाँ पे क्या है कि हमेशा उद्गार होता रहता है, मैग्मा निकलता रहता है, जिससे क्या होता है कि वहाँ पे प्रकाश काफ़ी ज़्यादा फैल जाता है, जिससे कहा जाता है गोल की तरह से वहाँ पे प्रकाश दिखने लगता है उसके चारों तरफ, तो उसे एक रिंग की तरह गोल बन जाता है, जिसके कारण उसे अग्निवृत्त या रिंग ऑफ फायर कहा जाता है। यानी जो प्रशांत महासागर में है वहाँ पे अधिक ज्वालामुखी होने के कारण, ठीक है, रिंग की तरह वहाँ पे प्रकाश निकलते रहते हैं, जिससे हम लोग कहते हैं क्या, रिंग ऑफ फायर, ठीक है, यानी ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, परिप्रशांत महासागरीय पेटी को कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कहते हैं क्या है, विश्व का सर्वाधिक ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी क्या है? बहुत अच्छा सा प्रश्न। देखिए ज्वालामुखी एक होता है सर्वाधिक ऊंचा और एक होता है केवल सक्रिय, ठीक है। तो इसमें क्या पूछा है, विश्व का सर्वाधिक ऊंचा सक्रिय, यानी सबसे ऊंचे स्थान पे है, लेकिन क्या है वो सक्रिय है। कौन सा है? एटना, क्राकाटोआ या फ्यूजियामा या आंतोफाला। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंतोफाला। क्या? आंतोफाला ये क्या है, सबसे ऊंचा स्थान पे है सक्रिय ज्वालामुखी, ठीक है, क्या आंतोफाला। प्रश्न नंबर तीस। अगले प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न क्या है, तो हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इकतीस कह रहा है फ्रेंड्स, विश्व का सर्वाधिक ऊंचा शांत ज्वालामुखी है। जो विश्व का सर्वाधिक ऊंचा, वो सक्रिय की बात कर रहा था, यहाँ पे शांत की बात हो रही है, ठीक है। कौन सा है, सेरो एसो साहवा या एटना या फ्यूजियामा या क्राकटोआ। तो क्राकटोआ तो नहीं है ना फ्यूजियामा है ना एटना है। तो फ्रेंड्स हमारा इसमें बचा क्या, सेरो एसो सा हवा, यानी ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर इकतीस का ए ऑप्शन। अगला प्रश्न देखिए क्या है, अगला प्रश्न कह रहा है विश्व का सर्वाधिक ऊंचा निष्क्रिय ज्वालामुखी है।
क्या है? हवायातीरी या विरनबर्ग या लुल्याको या मैथियास जुरब्राइगेन। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर बत्तीस, थोड़ा सा इसमें जो शब्दावलियां हैं बड़ा घुमा के दिया है, पढ़ने में थोड़ा सा कठिनाई हो रही है, कोई बात नहीं है, आराम से आप पढ़ सकते हैं। विश्व का सर्वाधिक ऊंचा निष्क्रिय ज्वाला यानी सबसे ऊपर जो ज्वालामुखी है लेकिन निष्क्रिय कौन सा है? प्रश्न नंबर बत्तीस। तो प्रश्न नंबर बत्तीस का राइट आंसर हमारा हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन सी। कौन सा? ऑप्शन सी लुल्याको। यह सबसे ऊंचे स्थान पे क्या है? निष्क्रिय है, यानी सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर बत्तीस का। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। अगला प्रश्न कह रहा है किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ लाइट हाउस कहते हैं? बहुत अच्छा प्रश्न फ्रेंड्स, ये अक्सर लोग पढ़ाते भी हैं, इसे ज़रूर बताते हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये आ भी रहा होगा कि जो आ, किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ या लाइट हाउस कहते हैं, किसे कहा जाता है? एटना, विसुवियस या स्ट्राम्बोली या एजियान। तो मैंने बताया था कि जो स्ट्राम्बोली जो ज्वालामुखी ये हमारे भूमध्य सागर में पाया जाता है, यानी इसे यानी ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा स्ट्राम्बोली, ठीक है। स्ट्राम्बोली को कहा जाता है, ठीक है, क्या? भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, विश्व के सभी ज्वालामुखी पर्वतों में सबसे बड़ा क्रेटर किसका है? विश्व के सभी ज्वालामुखी पर्वतों में सबसे बड़ा क्रेटर किसका है? क्राकाटोआ, स्ट्राम्बोली, विसुवियस या माउंट आसो। प्रश्न नंबर चौंतीस। तो फ्रेंड्स विश्व में सभी ज्वालामुखी पर्वतों में सबसे बड़ा क्रेटर है, जैसे मैंने बताया था क्रेटर क्या है हमारा, ठीक है, ये क्रेटर ही है ना, जैसे कीपा आकार होता है इसका, तो सबसे बड़ा ये हमारा माउंट आसो जो कि आपका आ, जापान के, ठीक है, किनारे पड़ता है माउंट आसो, ठीक है, यानी डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर पैंतीस कह रहा है परिप्रशांत महासागरीय पेटी में सर्वाधिक ज्वालामुखी है, कहाँ है? उत्तरी जापान से क्यूराइल तक, फिलीपाइन द्वीप समूह से जापान द्वीप समूह तक, या मध्य अमेरिका से अलास्का तक, या मध्य अमेरिका से फाकलैंड तक। तो जैसा कि मैंने बताया था कि माउंट आसो में जो था वो कहाँ था? जापान किनारे, तो उसका देखिए उससे रिलेटेड यही प्रश्न है। पर प्रशांत महासागर में जो पेटी सर्वाधिक ज्वालामुखी है वो हमारे फिलिपाइन द्वीप समूह से जापान द्वीप समूह तक है। कहाँ? फिलिपाइन द्वीप समूह है और जापान द्वीप समूह के बीच तक वह पाई जाती है। कौन सी? परिप्रशांत महासागरीय पेटी की सर्वाधिक ज्वालामुखी, यानी बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसका। अगला प्रश्न देख लीजिए क्या है, प्रश्न नंबर छत्तीस। प्रश्न नंबर छत्तीस बहुत ही अच्छा प्रश्न, विश्व में किस क्षेत्र में सर्वाधिक ज्वालामुखी है? किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा सर्वाधिक ज्वालामुखी है? फिलिपाइन द्वीप समूह, जापान द्वीप समूह, इंडोनेशिया द्वीप समूह या पश्चिमी द्वीप समूह? प्रश्न नंबर छत्तीस। तो प्रश्न नंबर छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स फिलिपाइन द्वीप समूह, ठीक है। फिलिपाइन द्वीप समूह में सबसे सर्वाधिक ज्वालामुखी है। फ्रेंड्स अगर ऑप्शन में ये न रहे, जापान द्वीप समूह रहे तो आप जापान पे मार दीजिएगा, लेकिन अगर दोनों हैं तो आप फिलिपाइन द्वीप समूह को मारेंगे, यानी ये ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है गीजर। गीजर क्या है? बहुत अच्छा सा प्रश्न, गीजर। देखिए गीजर क्या होता है, तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं, ऑप्शन को बताने से पहले, जहाँ जो प्रशांत महासागर का वह स्थान जहाँ से क्या होता है, कहीं से भी जब ज्वालामुखी निकलता है महासागरों में, तो उसके जो नीचे का पानी होता है क्या है, वहाँ ज्वालामुखी निकलने का क्या होता है, गर्म होने लगता है। गर्म हो गर्म होते होते वहाँ के जो क्षेत्र है वह गर्म पानी के रूप में बदल जाता है। जिसे गर्म का मतलब हल्का गर्म नहीं, बहुत ज़्यादा गर्म, पचास डिग्री सेल्सियस, साठ डिग्री सेल्सियस तक गर्म होता है, ठीक है। तो पानी देखिए गीजर भी होता है पानी को गर्म करने के लिए, तो उस स्थान को हम लोग कहते हैं गीजर, ठीक है। तो देख लेते हैं क्या है, भ्रंशन रेखा स्रोत, एक पाताल तोड़ कुआँ, या एक गर्म पानी का स्रोत, या एक खनिज पदार्थों का स्रोत। तो जैसा कि मैंने बताया था कि वो पानी गर्म हो जाता है किसके कारण, ज्वालामुखी उद्गार के जब होता है, तो वहाँ देखिए हमारा कौन सा ऑप्शन राइट होगा, ऑप्शन सी, एक गर्म पानी का स्रोत। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है प्रश्न नंबर अड़तीस, बहुत अच्छा प्रश्न, वर्तमान में विश्व का सबसे ऊंचा ठंडे पानी का गीजर है, ठीक है। वर्तमान में सबसे ऊंचा ठंडे पानी का गीजर कौन सा है? वायुमांगू गीजर जो कि न्यूजीलैंड में है, या रुंडर नेक है, या ये जर्मनी में है, या जायंट गीजर जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका में है, या गाइजीर गीजर जो कि आइसलैंड में। तो बहुत अच्छा प्रश्न, जो सब विश्व का सबसे ऊंचा ठंडे पानी का जो गीजर है वह कहाँ है? प्रश्न नंबर अड़तीस। तो प्रश्न नंबर अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा हमारा जर्मनी में जो रुंडर नेक जो गीजर है, ठीक है, वहाँ पे क्या है, विश्व का सबसे ऊंचा ठंडे पानी का गीजर है, ठीक है। कहाँ पे? जर्मनी में, रुंडर नाइक, यानी बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर अड़तीस। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है प्रश्न नंबर उनतालीस। प्रश्न नंबर उनतालीस कह रहा है ज्वालामुखी का ऊपरी भाग जहां से लावा बाहर निकलता है कहलाता है, क्या कहलाता है? फनल कहलाता है, गर्त कहलाता है, क्रेटर कहलाता है, कहलाता है या काल्डेरा कहलाता है। तो ज्वालामुखी का ऊपरी भाग जहाँ से लावा बाहर निकलता है वह क्या कहलाता है? बहुत अच्छा प्रश्न जी, इसके विषय में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है अगले प्रश्न में, प्रश्न नंबर उनतालीस। तो प्रश्न नंबर उनतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, क्रेटर। क्या कहा जाता है? क्रेटर कहा जाता है। जैसा कि मैंने बताया था कि ये क्रेटर होता है यहाँ पे जो कीपा आकार के तरह होता है, यहीं से हमारा क्या होता है, ज्वालामुखी उद्गार होता रहता है। तो ये जो हमारा होता है क्रेटर कहलाता है, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमारा है, ठीक है फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर इकतालीस कह रहा है, जिन ज्वालामुखियों से लावा गैस तथा विखंडित पदार्थ निरंतर निकलते रहते हैं उसे क्या कहते हैं? बहुत अच्छा, जिन ज्वालामुखियों से हमेशा लावा गैस और अन्य पदार्थ निकलते रहते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? आप लोग समझ चुके होंगे, शांत ज्वालामुखी, जागृत ज्वालामुखी, सुसुप्त ज्वालामुखी या प्रसुप्त ज्वालामुखी। तो ये सभी लोग जान चुके होंगे कि उसे क्या कहा जाता है। तो उसे कहा जाता है, कहने का मतलब कि जागृत, वहाँ उसमें से हमेशा उद्गार हो रहा है, उसमें हमेशा लावा मैग्मा निकल रहे हैं, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? जागृत ज्वालामुखी, यानी बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न फ्रेंड्स, और ये लास्ट प्रश्न है, ठीक है। देखिए प्रश्न इसमें इकतालीस है, क्योंकि उस बीच में एक प्रश्न कट गया था, इसलिए मैंने इकतालीसवां प्रश्न में इंक्लूड कर लिया है, जो कि आपके लिए चालीस प्रश्न पूरे हो गए हैं, ठीक है। आइए देख लेते हैं प्रश्न नंबर इकतालीस क्या कह रहा है। जागृत, प्रसुप्त और शांत ज्वालामुखियों के जोड़े जोड़े प्रस्तुत हैं, गलत जोड़े बताइए। जागृत, प्रसुप्त और शांत ज्वालामुखी के क्या हैं? जोड़े हैं, जिसमें से आपको गलत जोड़ा बताना है आपकी कहाँ पर वो पाए जाते हैं। देखिए, जागृत ज्वालामुखी स्ट्राम्बोली, बिल्कुल सही। शांत ज्वालामुखी देवमंद, ठीक है, ये भी सही। प्रसुप्त ज्वालामुखी क्राकटोवा, ये भी सही है। जो प्रसुप्त ज्वालामुखी क्राकटोवा है, शांत ज्वालामुखी देवमंद है, जागृत ज्वालामुखी स्ट्राम्बोली में, ठीक है। लेकिन निष्क्रिय जो ज्वालामुखी एटना में, जो कि इटली में है, ये हमारा निष्क्रिय नहीं होगा, ये क्या होगा? हमारा सक्रिय होगा, ठीक है फ्रेंड्स, क्या होगा? सक्रिय होगा। तो राइट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निष्क्रिय ज्वालामुखी जो कि एटना है, इटली में पड़ता है, ये निष्क्रिय न होकर सक्रिय होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स कैसी लगी वीडियो, इनमें कैसे आप जो भी प्रश्न थे वो आपके लिए आ, कैसे लगे आपको? अगर अच्छे लगे होंगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के पास, अपने सभी जो भी हैं, जिन जो लोग तैयारी कर रहे हैं T G T P G T के, उन्हें आप शेयर कर सकते हैं जिनका भूगोल विषय हो। तो इस वीडियो को देखेंगे तो शायद थोड़ी सी उन्हें भी हेल्प मिल जाए। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही। और फ्रेंड्स मैं यही कहूँगा कि आप लोग यदि नहीं अभी हमारे चैनल को ज्वाइन किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। मैं फ्री में आपको लोगों को करा रहा हूँ, कुछ भी नहीं कि आगे चलकर मैं आप लोगों को डेमो दे रहा हूँ फिर आप लोगों से पेड पैसे, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप लोगों को अच्छा लगेगा तो वीडियो ज़रूर देखिएगा, नहीं अच्छा लगेगा तो फिर अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिलहाल के लिए मैं आप लोगों को कहा था कि एक प्रश्न पूछूंगा वीडियो के अंत में, तो आप लोग बताइए, इसी में से आपसे प्रश्न पूछता हूँ कि जो हमारा स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी है यह कहाँ पर है, ठीक है फ्रेंड्स। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी कहाँ पर है, इसे आप लोग कमेंट में आंसर इसका आप लोग देंगे और मुझे उम्मीद है कि सभी लोग इसका आंसर सही सही देंगे। तो फिर इस वीडियो में बस फ्रेंड्स इतना ही, अगले वीडियो में तब तक के लिए वेट करते हैं। Thank you, धन्यवाद।